प्रदेश के सहकारता विभात के मंत्री गोविनस सिंग्ड और अधिकारियों को चेतागनी दी गई है से नहीं दौर में कहा है कि सरकारी संस्थाओं के दोशी अधिकारियों की जानकारी मिलते ही उनके खिलाफ कारिवा ही की जाएगी वह बोले कि फरवरी में सहकारी संस्थाओं से पीड़ित 800 से जादा प्लॉट धारको कोन का हक उन्हें दिलवाया जाएगा वही गोविनस सिंग्ड ने यह भी कहा कि हनी ट्रैप मामले में दोशी नेता और अधिकारियों के नाम सार्विजनिक होना चाहिए पास तब मैं सरकार बनने के एक बरस बार मैं यहाने का समय निकाल पाया हूँ और जो काम हमें करना चाहिए थे लेकिन और कई कारणों से पार्लिमेंट के एलेक्शन होने से दो-तीन महीने उसमें गए दो-तीन सत्र बजान सवागे हो गए उन्हों बैस्त अधाय करने जाता समय नहीं देवे पाए जो जनता को और हमारे सहकारता ब्लाक के से पीड़त लोगों को जो हमें राहत देना चाहिए थे समय पर जादा पूर्वन नहीं देपाए इसके लिए हम स्वेम थोड़ा सा अपने को खेद समझता हूं खेद वेक्ट करता हूं इसके लिए अभी बास्तम में मद ब्रदेश में सहकारी आंदोलन जो है उसमें हमारी करजा माफी के स्की में उसकी भी आज हमने समिक्षा की हमारा दुती चल्ण करजा माफी का इस महीने से प्रारम हो गया है और अगले महीने से अभी दिसंबर दिसंबर के महीने में बेड़ेजला, खरगोन, शेंदवाला और नर्सिंगपुर चार जोलों में दुती चल्ण का मतब पचास हजार से लेके एक लाग तक का करजा माफ इसी महीने में से प्रारम करके एक-दो महीने में पूरा दुती चल्ण समाप्त हो जाएगा पहले चल्ण में बीस लाग से अधिक किसानों का रड़ माफ हुआ था उसमें जो पूरी तरह से ओवर्डियू किसान थे उनका करजा माफ हुआ था दो लाग तक का और सेस जो जिनका पात्र उचके जो डियू थे उनका भी पचाश हर तक का करजा माफ हुआ था इस बात को मैं सुईकार करता हूँ कि हमारी हमें बहुत जल्दी करना था जैसा कि हमारे निता रावल गांदी जी ने गुशना की थी हम तस दिन में करजा माफ करेंगी मानी मुख्वंती जी कमना जी ने सफ़त लेने के एक गंटे के अंदर करजा माफी के आदिस कर दिये लेकिन किसानों के खातों में पूरा पैसा नहीं पहुंचा इसलिए तमाम जगे विसंगेतिया है बिवक्ष के लोग इस बात को मुद्दा बनाके चला रहे हैं लेकिन बचन दिया है कमना जी ने और कांग्रिस पार्णियों बचन पूरा करेंगी हम पर जन बद्द हैं हमारी सरकार पांच बर्स के लिए चुने गई है देरी हुई है इसको हम सुईकार कर रहे हैं लेकिन हम पूरा कर्जा एक एक पाई किसानों की माफ कर रहे हैं और अगले महीने इहां पर भी इंदोर में भी और समूचे प्रदेश में चालू होगी प्रक्रिया लगातार चलती रहेगी इसके बाद बज़र सत्र हो जाएगा और बज़र सत्र के बाद एक लाग से उपर किसान है जो उनको तिती चल्ड में हम उनका भी कर्जा माप करेंगे ऐसा मुक्वंदी कमलनाजी ने पार्टी ने नड़े लिया है सहकारेता मंत्री गोविन सिंग पिछले दो दिनों से इंदवर में ही हैं मंगलवार को गोविन सिंग ने अपने विभाग के अधिकारीओं की बैठक लिए बैठक के बाद मीडिया से रूबरू होते हुए गोविंद सिंग ने कहा कि सहकारी संस्थानों से पीड़त लोगों कोन का अधिकार जरूर दिलवाया जाएगा गोविंद सिंग ने कहा कि फरवरी महीने तक 800 से जादा प्लोट धारको कोन के हक की जमीन उन्हें दी जाएगी साथी गोविंद सिंग ने अभी कहा कि सहकारी संस्थाओं के अधिकारी जिन्होंने अपने पट का दुरूप्योग किया है उन्हें भी बक्षा नहीं जाएगा